uttar pradesh के प्रयागराज में उमेश पाल हत्याकांड को अंजाम देने से ठीक पहले अतीक अहमद ने टेलीफोन पर उमेश पाल से बातचीत की थी। उसने गवाही से पलटने का आखिरी मौका दिया था, साथ में चेतावनी दी थी कि नहीं मानने पर अंजाम बुरा होगा। लेकिन उमेश पाल ने अतीक की बात मानने से इनकार कर दिया। इस बात के लिए दोनों में काफी बहस भी हुई। उमेश पाल से अतीक अहमद की बातचीत गुड्डू मुस्लिम ने कराई थी, इसीलिए वारदात से कुछ दिन पहले ही वह उमेश पाल के घर आया था, जबकि अतीक ने साबरमती जेल में बैठकर बात की थी। यह खुलासा पुलिस की जांच में हुआ है। बता दें, पुलिस इस इनपुट का सत्यापन करने का प्रयास कर रही है। पुलिस को मिली इनपुट के मुताबिक उमेश पाल हत्याकांड से ठीक पहले एक दिन गुड्डू मुस्लिम उमेश पाल के घर पहुंचा था। इस दौरान उसने अपने मोबाइल फोन से उमेश पाल की अतीक अहमद से बात कराई थी। बताया जा रहा है कि इस दौरान अतीक अहमद ने उमेश पाल से पॉइंट टू पॉइंट बात की थी। कहा कि अपनी भलाई चाहते हो तो गवाही से पलट जाओ। इस बात पर उमेश पाल की काफी बहस हुई। इस दौरान अतीक ने उसे अंजाम भुगतने की धमकी दी। बताया जा रहा है कि फोन कटने के बाद गुड्डू मुस्लिम ने भी उमेश पाल को समझाने की कोशिश की, लेकिन उमेश पाल ने गुड्डू को अपने घर से भगा दिया था। इसके बाद अतीक ने गुड्डू मुस्लिम, असद और गुलाम समेत अन्य गुर्गों को योजना के मुताबिक वारदात को अंजाम देने का फरमान दिया। वहीं पुलिस ने बताया कि जब अतीक अहमद की उमेश पाल से बात हुई, उस समय अतीक अहमद साबरमती जेल के अंदर बंद था और उसने अपने किसी गुर्गे द्वारा उपलब्ध कराए गए टेलीफोन से गुड्डू मुस्लिम के मोबाइल पर फोन करके बात की थी। पुलिस के मुताबिक मामले की जांच के दौरान कई और गंभीर तथ्य सामने आए हैं। बता दें, इन सभी तथ्यों का सत्यापन गुड्डू मुस्लिम ही कर सकता है। फिलहाल पुलिस उसकी तलाश में लगातार दबिश दे रही है। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक पाँच लाख का इनामी गुड्डू मुस्लिम लगातार अपनी लोकेशन बदल रहा है। इसी क्रम में उसकी नई लोकेशन चेन्नई में मिली है। इससे पहले उसकी लोकेशन छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में मिली थी। बताया जा रहा है कि लगातार भागते भागते थक चुका है। पुलिस का दावा है कि यह बदमाश अब चेन्नई में किसी कुख्यात बदमाश के घर में शरण लेगा। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।